इस बार किसी का रिकॉर्ड भी तूट गया और जिसने तोड़ा आपको विश्वास भी नहीं होगा जी हाँ दोस्तों पावर इस्टार पोवन सिंग एक ऐसे एकलोते सूपर इस्टार थे जिनका पहला गाना और पहली बार भोजपुरी में कोई गाना सो मिलियन के अकड़े क पार किया था और वो गाना था कि राते दिया बुता के पिया क्या क्या किया आपको बता दू कि या अमरपाली दूबे जी के साथ गाना आया था फिल्म का गाना था और एक पाटी भी हुई थी वेब म्यूजिक के तरफ से जिसमें अक्षरा सिंग ने काफी धमाके भी मचा बाँए के लोग जी हां दोस्टों पूरी भोजपूरी गाना नहीं है जैसे हमारे भोजपूरी में लोग गिताते हैं वैसे आपको बता दू कि वो गाना ने 600 million के आकड़े को पार कर दिया है लेकिन बता दे कि आखिर पावर इस्टार कि इतने बड़े आकड़े को इतने बड़े भिउस को कैसे तोड़ दिया चिंटू जी नहीं आपको बता दू कि चिंटू का एक गाना आया था कि पांडे जी का बेटा हूँ जी हाँ दोस्तों पांडे जी का बेटा हूँ पहले तो इस गाने में उतना जादू नहीं किया था लेकिन आपको बता दू कि इस गाने ने 400 मिलियन से भी जादा भ्यूस पाली है इस बात की खुसी चिंडू जी के पापा मना रहे थे उन्होंने फेस्बूक पे लाइब आकर केक भी काटा तो यह एक हड़कम सी मच गई है कि पावर इस्टार के इतने फैंस और इतने फॉल्वर्स है जो यह नहीं जानते हैं कि कैसे तूट गया है इतना बड़ा रिकॉर्ड वैसे आपको बता दूँ कि आज भी पावर इस्टार को चिंटू काफी मानते हैं आप सभी को याद होगा कि उनकी पहली फिल्म देवरा बड़ा सतावेला पावर इस्टार के साथ ही आया था और उस समय से ही इनकी दोस्ती काफी अच्छी है लेकिन अक्षरा सिंग के साथ काम करने के बाद पावर इस्टार और चिंटू जी में थोड़ी सी अनबन हो गई थी क्योंकि पावर इस्टार ने उनकी फिल्म को प्रोमोट महीं किया था लेकिन इससे पहले चिंटू की जितने भी फिल्में आती थी पावर इस्टार्ट जम कर प्रमोट करते थे अब यह देखना काफी दिल्चस्प होगा कि लंदन से आने के बाद पावर इस्टार्ट क्या क्याता है उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा